So good morning, good morning to all. आज हम लोग Real Numbers में लेक्चर नंबर वन स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है? और रियल नंबर में मैं बेसिकली स्टार्ट करना चाहता हूँ रेशनल नंबर से। सो चलिए बादल बताइए तो रेशनल नंबर क्या होता है?
Sir, a rational number is a number is in the form of p by q, where p and q are integers and q not equals to zero.
hmm, बहुत बढ़िया, गुड, अति सुंदर आंसर, इससे बेटर आंसर नहीं हो सकता है। तो क्या होगा, द नंबर्स, कंप्लीट आंसर है ये, द नंबर्स या the number, the numbers which are, which are in the form of, in the form of p by q, p by q, semicolon comma दे देंगे, where ये p और q दोनों इंटीजर होने चाहिए, p comma q are integers, are integers and q not equals to 0, q not equals to 0 is called, is called rational number, rational numbers, right? चलो शुभम आप बताओ तो क्या जीरो रेशनल नंबर है?
Yes sir.
पक्का? हाँ
Yes sir.
बताओ तो, इसको p by Q के फॉर्म में लिखो तो।
चैट में।
हाँ चैट में चाहे ऐसे ही बोलो, p by Q के फॉर्म में इसको कैसे लिखेंगे? अन्या तुम बताओ तो क्या जीरो रेशनल नंबर है? अन्या, अन्या क्लास नहीं है क्या? हाँ है तो। आवाज नहीं आ रहा है क्या?
आ रहा है सर।
हाँ हाँ तो ठीक है, गुड, चैट में रिप्लाई कर रही है। आकाश तुम बताओ तो, आकाश पहले तो इन लोग को नींद से जगाना पड़ेगा।
Yes sir.
हाँ बोलो, जीरो क्या Rational number है?
Yes sir.
बोल।
Zero.
हाँ यार बोलोगे तुम, पिछले क्लास में भी तुमसे क्वेश्चन पूछे थे, क्वेश्चन रिपीट करके शांत हो गए थे तुम।
आकाश
Yes sir.
बोलोगे आगे? जी जीरो के बाद हाँ ना आंसर आएगा। तो, तो अगर ये तो जीरो बाई ये क्या बोलते हैं जीरो का ये पी बाई क्यू फॉर्म लिखो। वेट करो, आज के ही क्लास में तुमको निकालूंगा मैं, जस्ट वेट। तो जीरो, जीरो को मैं लिख सकता हूं जीरो बाई वन। यहाँ पर न्यूमरेटर में भी जीरो जो है होता है गाइस इंटीजर है, तो जीरो को भी मैं इंटीजर लिख सकता हूँ और वन भी इंटीजर है, ठीक है। तो जीरो बाई वन लिख सकता हूँ। जीरो बाई वन मैं लिखूंगा तो ये वैल्यू क्या हो जाएगा, जीरो बाई एनी नंबर, कोई भी नंबर वन टू थ्री फोर कुछ भी लिख सकते हो। तो लेकिन एक ट्रेडिशनल अप्रोच है कि कोई भी इंटीजर आपको दिया हुआ है उसके डिनोमिनेटर में कुछ नहीं है तो वन को हम एज्यूम कर लेते हैं। लेकिन यहाँ पर क्योंकि मैं जीरो में किसी भी नंबर से डिवाइड करूंगा तो जीरो मिलेगा, राइट। सो ये पी बाई क्यू फॉर्म हो गया, तो of course it is a rational number, ठीक है, रेशनल नंबर। उसी तरह two by three, seven by five by seven, ये सभी क्या है, रेशनल नंबर्स हैं, ठीक है, एटसेट्रा। चलिए अब मैं जिससे पूछता हूं वो बताएगा इरेशनल नंबर किसको बोलते हैं। इरेशनल नंबर, इरेशनल नंबर, हाँ सक्षम बताओ,
Yes, sir.
हाँ बताओ क्या होगा इरेशनल नंबर?
A number that cannot be expressed as a fraction for any integers and rational number have as a decimal expansion that neither terminate or become periodic.
क्या क्या फिर से बोलो, फिर से बोलो,
सर जो कि एक्सप्रेस नहीं किया जा सकता सर फ्रैक्शनल फ्रैक्शन में फ्रैक्शन।
किसके फॉर्म में, यानी पी के, ये पी बाई क्यू के फॉर्म में नहीं लिखा जा सके। और दूसरा,
यस सर। और ये मतलब कंटिन्यू नहीं हो सकता।
गुड, हम अगर सिंपल डेफिनेशन कहेंगे तो सिंपल डेफिनेशन ये हो सकता है, ये होता है सिंपल डेफिनेशन कि the number, the number which can not be written, which can not be, which can't be written written in the form of, in the form of p by q, in the p by, in the form of p by q, जहां ये सब जोड़ दीजिए जो जो कंडीशन था, where p comma q are integers, integers और q not equals to 0, ठीक है, is called, net थोड़ा स्लो चल रहा है क्या, is called irrational number, right. अब देखिए मैं जानता हूं इरेशनल, हाँ बोल,
सर यहाँ पे Q not equal to zero, Q equal to ना जीरो होगा।
अरे दत्त, किसी भी नंबर में जीरो से डिवाइड मैं नहीं कर सकता हूं तो वो अनडिफाइंड नंबर हो जाएगा, कोई इरेशनल नंबर थोड़ी ना होगा। किसी भी नंबर में जीरो से डिवीजन होगा तो वो जीरो उसके लिए लिखा हुआ है, ठीक है। तो ये रूट अंडर टू नहीं समझी क्या? बोल, बोल नहीं रही है क्या? नहीं समझी? बोल फिर से बोल, बोलो।
सर वहाँ क्यू इक्वल टू जीरो ना होता,
अच्छा बताओ, root under two rational number है कि इरेशनल है?
ये रेशनल नंबर नहीं है।
रेशनल नंबर नहीं है तो इरेशनल नंबर होगा।
हाँ।
इसके डिवीजन में कितना है?
वन।
वन। और अगर यही डिवीजन में जीरो रहता, अब ये रेशनल, अब ये इरेशनल नंबर होगा ये वाला? बोलो
हाँ।
होगा? अरे पागल, किसी भी नंबर में जीरो से मैं डिवाइड करता हूं तो इनफाइनाइट हो जाएगा ना, तो, तो वो तो परिभाषित नंबर ही हुआ, तो ना मैं इसको रेशनल बोल सकता हूं और ना इरेशनल बोल सकता हूं, कुछ नहीं बोल सकता हूं इसको। है समझ में? बोलो। अब जैसे मान लो फाइव ही दिया, पांच बोल रहे हो कि रेशनल नंबर है, लेकिन अगर मैं इसको जीरो से डिवाइड कर दूंगा तो पांच डिवाइडेड बाई जीरो, ये तो इन्फिनिटी हो गया, इन्फिनिटी हो गया तो ये तो कुछ हुआ ही नहीं, ठीक है। तो ये कुछ भी हो सकता था। अगर मैं बोल दूं कि root under two divided by five ये कितना है, तो ये भी इरेशनल नंबर ही है गाइस, है समझ में? तो यहाँ पर नीचे जो है वो जीरो इसलिए लिया हुआ है, वो रेशनल नंबर के डेफिनेशन में नहीं, क्योंकि मैं जानता हूं कि जीरो से किसी में डिवाइड नहीं कर सकता हूं, इसीलिए वहां पे जीरो आया कि zero Q not, Q not equal to zero.
ये जो लाइन लिखा हुआ है कि q not equal to zero, that line is applicable for all the numbers which are in division. उन सभी नंबर्स के लिए वैलिड है जो डिवीजन में हो। ठीक है, आया समझ में? चलिए, इसका दूसरा जो फॉर्म होगा, दूसरा फॉर्म ये क्या होता है? दूसरा फॉर्म मैं जानता हूं कि किसी भी रेशनल नंबर का डेसिमल एक्सपेंशन जो होता है वो क्या होता है, दो, दोनों तरह का हो सकता है, इधर टर्मिनेटिंग और नॉन टर्मिनेटिंग। नॉन टर्मिनेटिंग होगा तो रिपीटिंग होगा, राइट। तो ये सब लिख भी देता हूं, ये सब प्रॉपर्टी से क्वेश्चंस आते हैं NTSE में, so some remark, some important points लिख लीजिए, ठीक है। Some important, some important points, some important points, ठीक है। क्या क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट लेंगे बताओ तो। सबसे पहला decimal expansion of a rational number. कोई कुछ पूछना चाहता है क्या? हाँ सक्षम बोलो, सक्षम बताइए क्या पूछना चाहते हैं?
नो सर, पूछना नहीं था सर।
अच्छा वो पहले का है। अच्छा ये आकाश शायद एक, एक क्वेश्चन कर रहा है, कह रहा है कि स्क्वायर रूट वन जो है वो इरेशनल नंबर है कि रेशनल नंबर है? कौन बताएगा? हाँ इसका जवाब को हाँ हाँ तौफीक बता दो।
इरेशनल है।
इरेशनल है
सर रेशनल है।
सर, रेशनल है सर।
सर क्या क्वेश्चन था सर?
रूट अंडर वन जो है वो रेशनल है कि इरेशनल है? सर रेशनल और इरेशनल नहीं है, नंबर इरेशनल और रेशनल नंबर होगा, ठीक है। बताओ
Rational.
Rational है?
Yes sir.
Rational है तो क्यों रेशनल है, और इरेशनल है तो क्यों इरेशनल है?
Sir जब इसको।
हाँ
इरेशनल है क्योंकि उसके ऊपर अंडर रूट लगा हुआ है।
उसके ऊपर अंडर रूट लगा हुआ है, बहुत बढ़िया। और अन्य तू बता तो, रीजन बता तो कि रे, ये हाँ
क्योंकि इसका स्क्वायर करेंगे तो वन आ जाएगा।
क्या गुड, ऐसे बोलेंगे कि स्क्वायर रूट के अंदर अगर कोई परफेक्ट स्क्वायर मिले ना, स्क्वायर रूट के अंदर कोई परफेक्ट स्क्वायर का नंबर मिले, परफेक्ट स्क्वायर नंबर मिले तो वो क्या हो जाएगा, वो रेशनल हो जाएगा। आया समझ में? ठीक है। और स्क्वायर रूट वन जो है, वन जो है वो अपना ही स्क्वायर है, तो क्या हो गया, वन हो गया, तो ये स्क्वायर रूट से बाहर आ जाएगा, ठीक है। तो हम बोलते हैं कि फ्री फ्रॉम रेडिकल साइन, लेकिन यहाँ पे रेडिकल साइन से ये क्या होगा, फ्री नहीं होगा। बात आया समझ में? तो ये इरेशनल होगा, सॉरी रेशनल होगा गाइस। रूट अंडर वन क्या हो जाएगा, रेशनल नंबर हो जाएगा। चलिए आते हैं इंपॉर्टेंट पॉइंट्स।
ठीक है। डेसिमल एक्सपांशन, डेसिमल एक्सपांशन जो होगा, ये थोड़ा सा चार्ट वाइज लिख दे रहे हैं हम। Decimal expansion of rational number, rational number, rational number का गाइस जो डेसिमल एक्सपांशन होगा वो कितने तरीके का हो सकता है, कौन बताएगा?
टू।
दो तरीके। हाँ तौफीक बोलो।
सर एक रिपीटिंग है, एक दूसरा नॉन रिपीटिंग होगा।
अच्छा तुम हमको लगा पूछने के लिए बोल रहे हो। चलिए डेसिमल एक्सपांशन दो तरह का होगा, एक होगा टर्मिनेटिंग, पहले मुझे लिख लेने दीजिए तब पूछिएगा। एक होगा, इसको दूसरे कलर से कर दे रहे हैं, एक होगा टर्मिनेटिंग, टर्मिनेटिंग और दूसरा होगा non terminating, right, non terminating, non terminating. Non terminating जब ये होता है तो उसमें आपको पता होना चाहिए कि रिपीटिंग यूनिट्स मिलते हैं या रिपीटिंग ब्लॉक्स मिलते हैं। सही है क्या? इसके आगे तो कुछ लिखने की जरूरत नहीं है कि डेसिमल एक्सपेंशन जो होगा किसी भी रेशनल नंबर का, या तो वो टर्मिनेट कर जाएगा, और अगर वो नॉन टर्मिनेटिंग है तो मुझे क्या मिलेगा, रिपीटिंग ब्लॉक्स मिलेंगे, राइट, ठीक है। अब उसी तरह मैं decimal expansion of irrational number की बात करता हूं। Decimal expansion of, decimal expansion of, expansion of irrational number. सभी लोग चैट में रिप्लाई कीजिए तो कैसा होगा ये इरेशनल नंबर। बहुत अच्छे, हाँ हाँ सक्षम बताओ
सर रिपीटिंग ब्लैक्स ब्लॉक्स क्या होता है सर?
लिखना। हाँ बोलो बोलो। रिपीटिंग ब्लॉक, ब्लॉक का मतलब जितना रिपीटिंग बोलते हैं ना, रिपीटिंग मतलब जैसे मान लो कि वन डिवाइडेड बाई थ्री लिखा हमने तो one point three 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 ऐसे मिलता है। तो तीन का रिपीटिंग ब्लॉक है, तीन जो है वो रिपीट कर रहा है, तो इसी को थ्री का रिपीटिंग ब्लॉक बोलते हैं। जैसे मान लीजिए वन, वन बाई सेवन हमने किया तो zero point one four five eight कुछ करके फाइव, लेट से ऐसे मान लीजिए मिलता, इस तरह का मिला, ठीक है, नहीं एट और सेवन तब मिलता है, इस तरह का मिला, और फिर यही नंबर फिर से आएगा one four five eight seven, तो यही जो ये जो नंबर हुआ बार बार रिपीट कर रहा है, तो इसी को रिपीटिंग ब्लॉक्स बोलते हैं, ठीक है, इसी को रिपीटिंग ब्लॉक्स मिले बोलेंगे हम लोग।
यस।
जितना नंबर बार बार रिपीट करे उसी को हम लोग रिपीटिंग ब्लॉक्स बोलते हैं, ठीक है। अब decimal expansion of irrational number क्या होगा? ये होगा नॉन टर्मिनेटिंग, नहीं नीदर नहीं बोलेंगे बादल, दिस स्टेट में कोई लिखा हुआ है नीदर टर्मिनेटिंग नॉर, तो नीदर नहीं, दोनों और में होना चाहिए। नीदर का मतलब होता है पहला या तो दूसरा, ठीक है, बोलेंगे non terminating and non repeating, ऐसा बोलेंगे। नॉन टर्मिनेटिंग क्या बोलेंगे? Non terminating, non terminating and non repeating, non repeating. बात आया समझ में? तो ये एक कैरेक्टरिस्टिक्स है rational number, rational and irrational numbers की, ये आपको याद रखना है। हाँ तो फिर कुछ पूछना चाहते हो क्या तुम? Sir all irrational numbers are non terminating, हाँ ऐसा बोल सकते हैं, non terminating and non pi is also irrational number. हाँ ठीक है, ये हो गया। ए, एक बात मैं आपको थोड़ा बताना चाहता हूँ, जब मैं बोर्ड पर लिख रहा होता हूँ ना, जब आपके स्क्रीन पर लिख रहा होता हूँ, उस समय कोई चैट पर अपना दिमाग आप कंसंट्रेट मत कीजिए, आपका कंसंट्रेशन सिर्फ यहाँ होना चाहिए। आप पहले टीचर को सुनिए कि टीचर क्या बोल रहा है, उसको बोलने के बाद तब आप अपना, अपना क्वेश्चन इरेज कीजिएगा, ठीक है। क्वेश्चन आप अपना रेज कीजिएगा, सर ये कैसे आया, सर रूट के ई क्या होगा, इरेशनल होगा, रूट ई इरेशनल ही होगा। ई की वैल्यू 2.7471 समथिंग होता है, उसका स्क्वायर रूट जो होता है तो आपको ले तो आपको मिल जाएगा क्या, इरेशनल नंबर मिल जाएगा, ठीक है। अरे पाई इरेशनल नंबर है, क्यों है? क्योंकि उसका डेसिमल एक्सपेंशन करते हैं तो 3.14 ऐसा समथिंग आते रहता है, वो इनफाइनाइटली चलते रहता है, इसलिए वो इरेशनल हो गया। बात है समझ में? इसका मतलब उसको हम लोग पी बाई क्यू के फॉर्म में एक्सप्रेस नहीं कर पा रहे हैं, इसलिए नहीं मिला हमें, ठीक है। अनुराग, बाईस बट्टा सात वो अप्रोक्सीमेट वैल्यू है। देखिए थोड़ा ध्यान दीजिए, पाई की वैल्यू कितने लोग, थोड़ा सा ध्यान दीजिए, 22 बाई सेवन लिखे, but this 22 by seven is not an exact value, not an exact value. ये एग्जैक्ट नहीं होता है, ध्यान दीजिए, ये क्या होता है, अप्रोक्सीमेटेड होता है।
अप्रोक्सीमेट वैल्यू होता है, ठीक है, अप्रोक्सीमेट वैल्यू होता है। तो इसलिए पाई बाई, ये मत कहिएगा कि सर पाई को बाईस बटा सात लिखते हैं तो ये तो रेशनल हो गया, बट वो रेशनल नंबर तब होता जब वो बाईस बटा सात उसका एग्जैक्ट वैल्यू होता, ठीक है। But this twenty two by seven is not an exact value, this is approximated value. हाँ, और कोई कुछ पूछ रहा था, सक्षम या कुछ हैंड रेज किए हुए थे, कोई दिक्कत नहीं है ना, आगे बढ़े, बढ़ना चाहिए मुझे, ठीक है। अब आते हैं रेशनल नंबर पे। चलिए, कितने लोग रेशनल नंबर के बारे में बता सकते हैं? सॉरी, रियल नंबर, क्या बोलूंगा मैं, रियल नंबर। हाँ बोलो। अच्छा, हैंड रेज किए हो, बादल तुम बताओ।
Sir, a number whose square is non-negative.
हाँ, ये तो एक प्रॉपर्टी हुआ। और सबसे पहला मैं सबसे बेसिक डेफिनेशन पूछना चाहता हूँ। हाँ अन्या, तुम ये तुम बताओ तो। अन्या अब बोल नहीं रही है।
Combination of rational और irrational number is known as real number.
हाँ, सबसे बेसिक मैं यहीं से स्टार्ट करूंगा, ठीक है, सबसे बेसिक यहीं से स्टार्ट करूंगा। सो देखिए, मैं बोल सकता हूं कि the collection of, the collection of, the collection of rational, rational and irrational numbers and irrational numbers, numbers are called, are called real numbers, real number, उसको हम लोग रियल नंबर्स बोलते हैं, राइट। अब देखिए कुछ कुछ पॉइंट्स हम यहाँ पर आपके लिए बताना चाहेंगे, जैसा कि अभी बादल ने भी बताया, कुछ कुछ पॉइंट्स जो इसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होंगे, ठीक है। बोलेंगे the square of a real number, the square of a real number, real number is always, is always non negative. Positive क्यों नहीं लिखे हैं बताओ तो, कौन बताएगा? मैंने पॉजिटिव क्यों नहीं लिखा है, नॉन निगेटिव क्यों लिखा हुआ है?
सर क्योंकि किसी
है, है शांत हो गई। और कोई नॉन निगेटिव क्यों लिखा है गाइस? यहाँ पे मैंने पॉजिटिव क्यों नहीं लिया हुआ है? तौफीक तुम बताओ तो।
सर उसका हमेशा नॉन नेगेटिव ही आएगा जब स्क्वायर आएगा।
अरे पॉजिटिव क्यों नहीं आएगा? पॉजिटिव नॉन निगेटिव का मतलब पॉजिटिव ही तो होता है।
हाँ मतलब सर जब स्क्वायर कीजिएगा तो हमेशा पॉजिटिव ही ना आएगा।
हाँ तो पॉजिटिव तो हम मैंने नॉन निगेटिव लिया हुआ है। अच्छा नॉन निगेटिव और पॉजिटिव में क्या डिफरेंस है बताओ तो?
जिस पे निगेटिव ना हो वही ना नॉन निगेटिव हो।
अरे गधा, तो ये भी तो हमने लिखा है कि नॉन निगेटिव, तब दोनों सेम हो गया क्या? अच्छा चलिए अच्छा हुआ आपको पूछ लिया। एक होता है टर्म जैसे पॉजिटिव, एक होता है पॉजिटिव और दूसरा होता है नॉन निगेटिव, दोनों के बीच क्या डिफरेंस है कौन बताएगा? जस्ट रेज योर हैंड, दोनों में क्या डिफरेंस है? सक्षम बताओगे? हाँ प्रियांशु बताएगा, बहुत अच्छे।
ये
हाँ प्रियांशु बताओ।
दोनों तो बात बराबर पड़ता है, वो नॉन नेगेटिव है।
दोनों बात बराबर पड़ता है यह बोलने के लिए।
यस सर, नॉन नेगेटिव है जिसका मतलब वो निगेटिव है ही नहीं, पॉजिटिव में ही है।
तो, अच्छा यानी कि कोई कोई अंतर नहीं है दोनों में, यह मतलब हुआ फिर तो।
यस सर, ये लिखने में नॉन निगेटिव उल्टा में लिखे हैं हल्का।
अच्छा
सर बताएं।
हाँ हाँ बताओ।
सर नॉन निगेटिव में जीरो इंक्लूड होता है और पॉजिटिव में जीरो इंक्लूड नहीं होता।
बहुत अच्छे, एग्जैक्ट आंसर यही है, ठीक है। वैसे तो कुछ डिफरेंस नहीं है, लेकिन अगर नॉन निगेटिव में लेता, लेता हूं तो नॉन निगेटिव में जीरो को इंक्लूड करता हूं, यानी जीरो के बाद वाला, जीरो के राइट हैंड साइड वाला। देखिए ये मान लीजिए एक नंबर लाइन है, नंबर लाइन पर यहाँ कहीं जीरो होगा, तो अगर मैं बोलता हूँ ना पॉजिटिव, पॉजिटिव जब मैं बोलता हूं तो पॉजिटिव जब बोलूँगा ना तो जीरो को छोड़ के जीरो के जस्ट बाद वाला नंबर लेंगे हम। और अगर हम बोलते हैं कि नॉन निगेटिव, नॉन निगेटिव जब मैं बोलूँगा तो मैं जीरो को भी इंक्लूड करूँगा, यानी जीरो के बाद वाला नंबर। बात आया समझ में क्या? तो यहाँ पर आप जानते हो किसी भी नंबर का स्क्वायर जीरो हो सकता है कि नहीं, तो मैं जीरो का स्क्वायर करूँगा तो मुझे जीरो मिलेगा, ठीक है। तो जीरो प्लस पॉजिटिव जो होता है वो नॉन निगेटिव होता है, यानी कि ऑल पॉजिटिव नंबर्स इंक्लूडेड या including zero is called non negative, right? आया समझ में प्रियांशु? ओ ये देख रहे हो, ये शौक होने वाला वो रिप्लाई कर रहे हैं।
यस सर।
उसी तरह निगेटिव एंड नॉन पॉजिटिव का मीनिंग क्या होगा? Negative and non positive, Rocky तुम बताओ तो, what is the difference between negative and non positive?
रॉकी तुम बता सकते हो क्या?
जीरो और non negative numbers.
Zero negative number मतलब
सर मतलब जीरो से लेकर मतलब निगेटिव नंबर की ओर।
जीरो से लेके निगेटिव, बहुत अच्छा है। बोलेंगे all negative numbers including zero, all negative numbers including zero non positive हो जाएगा, राइट, नॉन पॉजिटिव हो जाएगा। चलिए, तो इसीलिए मैंने लिखा है, चूंकि किसी भी नंबर का स्क्वायर जीरो आ सकता था, इसीलिए मैंने इसको बोल दिया कि भाई ये नॉन निगेटिव होगा, ये पॉइंट ठीक है। तो यहां तक का काम हमने क्लास नाइन्थ में पढ़ लिया था, ठीक है। Now we are going to explore this real number. इस रियल नंबर की यहां तक की प्रॉपर्टी आप लोग जानते थे। अब हम कहां जाएंगे? अब हम रियल नंबर को एक्सप्लोर करेंगे। एक्सप्लोर का मतलब इसके बारे में और आइडिया, इसके बारे में और भी कुछ प्रॉपर्टीज जानेंगे गाइस, ठीक है, और भी कुछ प्रॉपर्टीज जानेंगे। तो क्या क्या जानना चाहते हो बताओ? एडवेंचर पे जाएंगे, हाँ ठीक है। Real, real, uh, number, real number, ठीक है। तो रियल नंबर्स पे हम जाते हैं। रियल नंबर जो बेसिकली हम लोग दो पर्पस से यहां पर पढ़ेंगे, ठीक है। रियल नंबर को बेसिकली दो पर्पस के लिए पढ़ेंगे। एक हम लोग डिवीजन एल्गोरिदम के लिए पढ़ेंगे, ठीक है। एक हम लोग पढ़ेंगे किसके लिए गाइस? डिवीजन एल्गोरिदम के लिए। और दूसरा हम लोग पढ़ेंगे फंडामेंटल थ्योरम ऑफ अर्थमेटिक। एक होगा division algorithm, Euclid's division algorithm बोले इसको पूरा नाम, यूक्लिड्स, बताए थे ना कि नंबर के लिए भी होता है, Euclid's, Euclid's division, division algorithm, algorithm. और दूसरा हम लोग पढ़ेंगे fundamental, fundamental theorem of, theorem of arithmetic, arithmetic.
ठीक है, दिल बेताब हो रहा होगा कि भाई साहब ये फंडामेंट, ये यूक्लिड्स डिवीजन एल्गोरिदम और ये फंडामेंटल थ्योरम ऑफ अर्थमेटिक क्या है, ठीक है। नहीं हो रहा है तो इसका मतलब आप नीरस हो, मजबूरी में पढ़ रहे हो, तो मजबूरी नहीं होना चाहिए। ये क्या है गाइस, यूजेस हैं, ये यूजेस हैं, मेन यूजेस हैं। यूजेस तो बहुत हैं, लेकिन आपके, आपके लिए बस इतना ही, आपके लिए इतना ही, ठीक है। अब सबसे पहले एल्गोरिदम का मीनिंग समझ लीजिए। यहाँ पे कुछ कुछ जैसे ये वाला भी दो, दो टर्म डिफाइन मैं करना चाहूंगा, अभी आएगा वो दोनों टर्म। एक टर्म मैंने यूज किया हुआ है एल्गोरिदम, एल्गोरिदम, ठीक है। तो ये एल्गोरिदम क्या है गाइस, ये बताइए। बहुत अच्छे, धन्यवाद, तो पढ़ी है लग रहा है। और लोग बताओ, कोई बता सकता है क्या? अनम्यूट करके बता सकते हो तो बताइए। हाँ सक्षम बताओ।
Set of rules.
Set of rules? No no no, सही नहीं है ये।
Sir, well
Set of rule, specific problem.
बहुत अच्छे। It is a well defined steps which are used to solve an any kind of equation. किसी भी टाइप के इक्वेशन को सॉल्व करने के लिए हम लोग यूज करते हैं। तो ये क्या होगा? It is, it is a series of, it is a series of, a series of well defined steps, well defined steps, steps which are used, which are used to solve, to solve a problem, to solve a problem, ठीक है, टू सॉल्व अ प्रॉब्लम। अच्छा, कोई एल्गोरिदम का कोई एल्गोरिदम पर बेस्ड कोई एक एग्जांपल कोई बता सकता है क्या? Anyone, just raise your hand first. कितने लोग बता सकते हैं एल्गोरिदम जो आप प्रैक्टिकल लाइफ में यूज करते हो? एनीवन?
अनुराग, अन्य, हाँ अनुराग बताओ
सर कोई भी प्रॉब्लम जैसे दिया हुआ है तो उसको एक स्टेप में
कौन सा प्रॉब्लम है? रियल लाइफ सिचुएशन बोला है, रियल लाइफ, रियल लाइफ से।
सर मतलब जैसे कोई हैकिंग करते हैं सर, तो
हाँ बताओ कौन सा हैकिंग कर रहे हो?
सर फिशिंग अटैक होता है और क्या
अरे तो तो ये तो सब तो साइबर अटैक है, तुम हमको जेल भेजवाओगे क्या तुम लोग कि टीचरवा जेल उल भेजवाने वाला काम करता है?
नो सर हम तो बता रहे हैं।
हम तो वो सब चीज नहीं बताना, हम तो एकदम जस्ट कॉमन चीज पूछ रहे हैं।
एक कॉमन चीज जैसे एक स्टेप है ना, सुबह में उठते हैं तो एक बना हुआ है जो फ्रेश होना है, नाश्ता करना है।
क्या बनाओ? अच्छा अच्छा देखो, किसी का बना हुआ है कि भाई पहले मुंह जगेंगे तो मुंह धोएंगे, ठीक है, और फिर उसके बाद खाना खाएंगे। क्या कोई पहले खाना खा ले, पहले खाना खा लेगा और फिर मुंह धो लेगा, उसके साथ कुछ प्रॉब्लम हो जाए क्या? ये स्टेप्स नहीं है, ये इथिक्स है, ये हमारा कल्चर है, इसको प्रॉब्लम है मत, ये प्रॉब्लम नहीं है, it's a culture कि भाई पहले ये हैबिट सिखाते हैं, पहले हम मुंह धोएंगे तब उसके बाद खाते हैं। लेकिन पहले हमने खा लिया और तब मुंह धो लिया तो कुछ बिगड़ नहीं जाएगा, जैसे आज मैंने यही किया हुआ है, ठीक है, तो इससे कुछ हो नहीं जाना है, ठीक है।
<laughs> तो ऐसा हो सकता है ना सर जी, गाड़ी जैसे गाड़ी चला रहे हैं तो उसमें से पहले दे, देना होता है, स्टार्ट करना है, किक देके।
देखो उसका सबसे पहला एग्जाम्पल तो आज आपने, चल नहीं दूसरे को मौका भी देते हैं, देखते हैं कितना आप रियल लाइफ के बारे में सोचते हो। हाँ मैं बताओ तो तुम, तुम क्या बोलना चाहती हो?
सर जैसे चाय बनाना।
चाय बनाना। अच्छा चाय में स्टेप्स क्या है? पहले चीनी डाले या चाय पत्ती डालें? अगर चाय पत्ती को पहले डाल देंगे और चीनी को बाद में डालेंगे तो क्या चाय गड़बड़ हो जाएगा क्या?
नहीं।
नहीं, तो कहां से वेल डिफाइंड स्टेप्स कहां हुआ? आप अब स्टेप्स को आगे पीछे कर दे रहे हो।
सर दूध डालने से पहले भी चीनी डाल देंगे।
हाँ डाल देंगे, हम दूध को बाद में डालेंगे, तो स्टेप्स डिफाइन कहाँ हुआ कि कौन सा पहला स्टेप है कौन सा दूसरा स्टेप है?
सर जैसे लैपटॉप में हमें एमएस खोलना है तब पहले start.
Exactly this, this kind of problem जहां पर सिस्टम। सबसे पहले आप बताइए तो आपने जब, अम, आपने जब जूम ऐप के बारे में सुना था, उसको प्ले स्टोर से डाउनलोड किया था, तो बताइए तो अगर मान लीजिए तीन लड़के एक साथ जूम, जूम का ऐप डाउनलोड कर रहे हो, देखिए जस्ट वेट मैं बता रहा हूँ, मान लो एक साथ एक तरफ अनुरगवा है, दूसरे उसी के पास सक्षमो है, उसी के पास तौफिकवा है, तीन गो लड़के थे, तीनों ने एक साथ जूम ऐप को इंस्टॉल किया, जूम ऐप को एक साथ इंस्टॉल किया, तो आप देखोगे कि जो जो इंफॉर्मेशन, जो जो इंफॉर्मेशन यहाँ अनुराग से मांगा जा रहा था वही इंफॉर्मेशन सक्षम से भी मांगा जाएगा और वही इंफॉर्मेशन तौफीक से भी मांगा जाएगा। और इसमें ऐसा नहीं होगा कि अनुराग से पहले मोबाइल नंबर मांगा जा रहा है इंफॉर्मेशन से तो सक्षम से नेम मांगा जाएगा, ऐसा नहीं होगा गाइस। अगर अनुराग से पहले मोबाइल नंबर मांगा जा रहा है तो सक्षम से भी पहले मोबाइल नंबर ही मांगेगा, वो तौफीक से भी मोबाइल नंबर ही मांगेगा, किसी भी जनता जनार्दन के लिए वो पहले मोबाइल नंबर ही मांगेगा, राइट। हाँ सक्षम कुछ बोलना चाह रहे हो क्या?
सर हम भी एक एग्जांपल देना चाहते
हाँ बोलो।
हैं सर। जैसे हम होटल उटेल जाते हैं तो वहाँ पर तो बहुत सारा रेसिपी होता है, तो उसके लिए एक मेन्यू होता है ना जिसमें लिस्ट किया हुआ रहता है, तो उसके अनुसार हम कुछ भी ऑर्डर करते हैं।
हम्म हम्म हाँ ऑर्डर किए तो क्या होगा, कैसे ऑर्डर वेल डिफाइंड
ये, ये भी तो सर एक, ये भी तो एक
वो तो मेनू कार्ड
कैसे?
स्टेप हुआ ना सर।
देखे बिना भी कर लेंगे।
अब देखो ऐसे नहीं होगा भाई, मान लो तुम गए हो, सुनो वहां पे तुम गए हो, मान लो तुम हो, तुम हो तो सक्षम, ठीक है, कॉलेज में रहते तो गर्लफ्रेंड के साथ जाते, अभी मैं बोल रहा हूँ मम्मी के साथ गए हो, ठीक है, फिर पापा भी हैं तुम्हारे, तो क्या मम्मी जो अपने अनुसार ऑर्डर करेगी कोई जरूरी है कि तुमको भी वो अच्छा लगेगा क्या?
मतलब यस हाँ,
नहीं ना। सब लोग बोलते हैं कि देखो तो हर लोग के लिए अपना अलग अलग स्टेप्स है, ठीक है।
नो नो
तुम्हारी मम्मी ट्रेडिशनल के साथ जा रही हो तो तुम बोलोगे नहीं हम तो भाई कुछ बेबी कॉर्न चिल्ली ही खाएंगे, ठीक है। तो सबके लिए अलग अलग स्टेप्स हो जा रहे हैं ना।
नो सर, मतलब मेरा कहने का मतलब था कि होटल में क्या चीज प्रेजेंट है नहीं है, हमको खाने का मन है सर पिज्जा वहाँ रहेगा, ऑप्शन ही नहीं है, तो इसके लिए बोले। अनुराग
अरे
भगा दिया सर को रे।
हम कहाँ भगा, तुम भगा दिया सर बोले तुमको।
आय
<laughs> किसके साथ जाएगा रे
कौन सा होटल में जाएगा?
हाँ
सक्षम, किसके साथ जाएगा होटल?
गर्लफ्रेंड के साथ।
अभी जाने का मन है।
वेट, म्यूट कर लो सभी लोग। नेट चला गया आज, लाइट मतलब लाइट बोल रहा हूँ, बारिश हो रहा है ना, तो बारिश में नेट अच्छा काम नहीं करता है।
Yes sir.
ये बार बार सभी लोग एचसीएफ फाइंड करना है, एचसीएफ फाइंड आउट करना है, बस एक सीख लिए हो एल्गोरिदम, कुछ भी हुआ तो इसमें एचसीएफ ही हो जाएगा आंसर। दिमाग नहीं यूज करते हो, बस सीख लिए हो कि एल्गोरिदम में हम लोग पढ़ते, ये क्या बोलते हैं इस वाले में यूक्लिड्स एल्गोरिदम को फाइंड आउट करना होता है एचसीएफ। एचसीएफ एक मेथड है, उससे हम लोग एचसीएफ फाइंड आउट, जैसे बोलते हैं ना किसी भी टाइप के प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए, तो रियल नंबर में यूक्लिड्स, यूक्लिड क्या बोलते हैं, यूक्लिड्स डिवीजन एल्गोरिदम से हम लोग एचसीएफ फाइंड आउट करते हैं। तो ये एक सिर्फ एक टास्क हुआ, और भी कुछ फाइंड आउट कर सकते थे इससे। इससे एल्गोरिदम का कुछ मतलब नहीं है। एल्गोरिदम का मतलब ये हुआ कि अगर मैं दो लोगों को, अगर मैं दो लोगों को एचसीएफ फाइंड आउट करने को दूंगा ना बाय यूक्लिड्स डिवीजन मेथड, तो सबको सेम स्टेप फॉलो करने पड़ेंगे। बात आया समझ में? सभी लोग बताइए, क्या ये समझ पा रहे हो कि वेल डिफाइंड स्टेप्स का मतलब क्या हुआ? ठीक है, सबके लिए स्टेप्स फिक्स होगा, सबके लिए स्टेप्स क्या होगा गाइस, फिक्स होगा। एक बार चैट में रिप्लाई कर दीजिए, सभी को क्लियर है क्या ये बात? राइट यस और no in the chat box. Janata Janardan chat box में लिख दीजिए। हाँ तौफीक, कुछ पूछना चाहते हो क्या?
नो सर, बोलना था एग्जांपल।
हाँ सब गुड, सबका स्टेप भाई फिक्स हो जाएगा। जैसे अब मैथमेटिक्स में आते हैं, ये तो रियल लाइफ प्रॉब्लम हुआ, तो देखो जितना भी सिस्टम है ना वो एल्गोरिदम पे ही वर्क करता है। इस बात को ध्यान दीजिए, इस बात को ध्यान दीजिए। कैलकुलेटर वाल, कैलकुलेटर वगैरह जो भी आप कंप्यूटर देखिए, एक्चुअली कंप्यूटर जब आया ना तभी एल्गोरिदम वर्ड भी आया, ये बात थोड़ा ध्यान रखिएगा। एल्गोरिदम वर्ड का जो यूज है वो तभी आया जब इस धरती पे सिस्टम नाम का टर्म आ गया, कंप्यूटर नाम का टर्म आ गया, राइट। क्योंकि सिस्टम में कोई भी, जैसे मान लीजिए आपको टू इंटू दो गुने तीन करना है, दो गुने तीन करना है किसमें, हम्म, क्या बोलते हैं, मान लो एक कैलकुलेटर में, तो क्या दो और तीन लिख के, सॉरी तीन और दो लिख के तब गुना का साइन दोगे तो मल्टीप्लीकेशन होगा क्या? फिक्स है, पहला एक नंबर दबाना है, फिर मल्टीप्लाई करना है, फिर दूसरा नंबर दबाना है।
ठीक है। तो ये फिक्स स्टेप्स हैं। फिर तीन नंबर अपने का मल्टीप्लाई करना है तो फिर एक मल्टीप्लीकेशन का साइन देना है, तब तीन नंबर, ठीक है। ऐसा नहीं होगा कि पहले एक नंबर दिया, फिर मल्टीप्लाई का साइन दे दिया, फिर दूसरा नंबर दे दिया और फिर एक नंबर दे देंगे ना, तो अब ये तीन गुने तेईस का मल्टीप्लीकेशन दे देगा, ये three into two into three का मल्टीप्लीकेशन नहीं देगा, राइट। तो जितने भी सिस्टम्स हैं they all are based on algorithm, सभी सिस्टम एक एल्गोरिदम पर ही बेस्ड होते हैं, ठीक है। चलिए अब एक और टर्म आता है लेमा, ठीक है, लेमा ये क्या होता है, ठीक है। जैसे यूक्लिड्स लेमा अपने क्लास नाइन्थ में पढ़ा होगा, वहां पर यूक्लिड्स तक तो ठीक था कि भाई साहब वो एक मैथमेटिशियन होंगे, वो रहे होंगे। लेमा उनको, उनके लेमा, यूक्लिड्स लेमा बोला गया, इस लेमा का मीनिंग क्या था, कितने लोग बता सकते हो? Just raise your hand everyone.
Sir जो प्रूवन स्टेटमेंट को
हाथ रेज करने को बोले थे, बोलने को नहीं बोले थे, हैं? चलो सभी लोग हैंड रेज कीजिए, तो कितने लोग बता सकते हो? एवरीवन? बस एक ही, एक ही बता सकते हैं क्या? हाँ चल अब बताओ तब। अभी गुस्सा गया, बोलेगी नहीं, बोल। हाँ
proven step statement is called lemma.
नहीं तो प्रूवन स्टेटमेंट और कुछ जिसका यूज किया जाएगा दूसरे को सॉल्व करने के लिए, ठीक है। चलिए ये एक होता है, मतलब लेमा में it is a proven statement, it is a proven statement, proven statement which are used या which is used, which is used, used to prove, to prove another statement. किसी दूसरे स्टेटमेंट को प्रूफ करने के लिए इसका काम पड़ेगा, अनदर स्टेटमेंट। जैसे आपने सुना होगा लीनियर पेयर एक्सियम। अच्छा दो चीज होती है, एक ना एक्सियम होता है, एक्सियम, और दूसरा होता है लेमा। इन दोनों के बीच क्या होता है बताओ तो? हाँ सक्षम बताओ।
सर एक्सियम जो पहले से प्रूव होता है।
हाँ ये, ये, ये भी तो यही बात कह रहा है, लेमा का भी तो यही ये कहना है कि भाई मैं प्रूवन स्टेटमेंट हूँ।
बोलिए। और कोई जनता जनार्दन? दोनों तो सेम बात कह रहा है, ये भी प्रूवन स्टेटमेंट है, ये भी प्रूवन होता है। हाँ तौफीक बताओ।
सर एक्सियम मतलब एक्सियम प्रूवन होता है और लेमा प्रूवन नहीं होता है।
अरे गधा, यहाँ पे लिखा है it is a proven statement, आप कह रहे हो कि प्रूवन नहीं होता है।
हाँ?
तो और कोई?
सर उसमें सर एक्सियम हम लोग एज्यूम कर सकते हैं।
अरे एक्सियम एक्सियम कर सकते हैं।
हम्म।
हम्म भी, भी बोल रहा है एक्सियम में कर सकते हैं, ये क्या मतलब हुआ?
क्या हुआ हम नहीं जानते।
तभी और कोई बोल सकता है? हाँ अनुराग तुम कुछ बोल रहे हो, रॉकी भी कुछ बोल रहा है।
सर दोनों सेम ही है ना। एक्सियम है कि जो एक स्टेटमेंट स्टेटमेंट है लोग उसे ट्रू मानता है, मतलब वो प्रूवन होगा तभी तो ट्रू मान रहा है।
हाँ अच्छा, और एक्सियम तो हम तो यही पूछे, तब तो बोल सकते हो कि कोई डिफरेंस नहीं है या डिफरेंस है।
मतलब कुछ भी बोल सकता है ना, जैसे
अगर कुछ लोग बोल रहे हैं कि डिफरेंस है तो क्या डिफरेंस है, बस मैं ये पूछ रहा हूँ। और डिफरेंस, अगर डिफरेंस नहीं है, सेम है, तब तो कोई बात ही नहीं है, ठीक है।
नहीं
तो गाइज मैं बता दूं दोनों सेम नहीं है, ठीक है, दोनों सेम नहीं है। And now I am going to ask you कि क्यों डिफरेंट, तो दोनों अलग अलग क्यों है? हाँ सक्षम बताइए तो क्या हुआ?
सर
हम्म
सर एक्सियम जो होता है सर यूनिवर्सल प्रूफ होता है और ये जो होता है इसको प्रूफ करना पड़ता है।
हाँ नहीं तुम बताओ क्या बोल रही हो, हैंड रेज की हो?
सर वही
हम्म बोलो।
सर एक्सियम जो होता है प्रूवन यूनिवर्सल स्टेटमेंट होता है और लेमा जो होता है प्रूवन स्टेटमेंट।
दोनों तो प्रूफ है, यानी कि जिसका प्रूफ नहीं दे सकते हैं, यही ना। देखिए दोनों में थोड़ा सा अलग है। देखिए अगर मैथमेटिकल पॉइंट ऑफ व्यू से बोले, मैथमेटिकल पॉइंट ऑफ व्यू से, जैसे हम बोलते हैं लीनियर पेयर एक्सियम, ध्यान दीजिए, लीनियर पेयर एक्सियम, एक्सियम, ठीक है, और एक होता है लेमा, लेमा, इसको हम लोग लीनियर पेयर लेमा नहीं बोल सकते हैं, ध्यान दीजिए। तो देखिए जब भी कोई स्टेटमेंट जो प्रूव्ड होगा लेकिन वो ज्योमेट्री से रिलेटेड नहीं होगा, क्या होगा, ज्योमेट्री से रिलेटेड नहीं होगा, that statement is known as lemma. जैसे यहाँ पर मैं यूज करूंगा कि मेरा जो भी स्टेटमेंट रहेगा प्रूव्ड रहेगा, लेकिन ये प्रूव्ड जो स्टेटमेंट है वो किसमें है, वो ज्योमेट्री से रिलेटेड नहीं है, तो यहाँ पर मैं इसको लेमा बोलूंगा। और अगर यही प्रूवन स्टेटमेंट अगर क्या होगा, किसी ज्योमेट्री से रिलेटेड होगा, तो मैं वहां पर इसको बोलूंगा लीनियर पेयर एक्सियम हो जाएगा, मतलब एक्सियम हो जाएगा वो, राइट। आया समझ में? तो एक्सियम जो है, जैसे यहाँ पर जैसे यूक्लिड्स एक्सियम नहीं बोल सकता हूं मैं, because Euclid's का जो ज्यादातर जो कॉन्सेप्ट है वो क्या है, सिर्फ इस पर बेस्ड है, रियल नंबर पर बेस्ड है, ठीक है। और अगर इन्हीं का स्टेटमेंट अगर चला जाएगा किसी और उसमें ज्योमेट्री में, तो मैं वहां पर उसको एक्सियम बोल सकता हूं, और कभी-कभी इन टर्म्स ऑफ लेमा भी बोल सकता हूं। हाँ अन्या बता, बोलो।
सर पोस्टुल पोस्टुलेट में क्या अंतर है?
पोस्टुलेट्स एक तरह का एजम्पशंस होते हैं। पोस्टुलेट्स क्या होता है, एजम्पशन होता है, उसको प्रूव सही और गलत नहीं मानते हैं, वो क्या होता है, एजम्पशन होता है, ठीक है। एजम्पशन जो हम एज्यूम करते हैं, मान लेते हैं कि कोई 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 चीज की ऐसा है, है समझ में? पोस्टुलेट्स क्या है, this is our exemption. और तो देखिए एक दो चीजें लेमा और इसमें, लेमा में ये होता है ना कि जैसे मान लो लेमा को हम भले प्रूफ ना करें, लेकिन हम इसको लॉजिकल रीजनिंग के थ्रू बता सकते हैं कि हाँ भाई ये स्टेटमेंट सही है। बताया समझ में? देखिए थोड़ा ध्यान दीजिएगा, लेमा जो है बोल बोला जाता है कि इसका कोई प्रूवन स्टेटमेंट नहीं होता, मतलब ये प्रूवन स्टेटमेंट है इसका, या एक्सियम जो है वो प्रूव्ड होता है, हम इसको प्रूफ करने की जरूरत नहीं होती है। लेकिन हम इन सर्टेन, जैसे आप एक थ्योरम पढ़े होगे, मतलब क्या बोलते हैं, ट्रायंगल्स में थ्योरम पढ़े होगे कॉन्ग्रुएंसी में, एक होता है एस ए एस, ये एस ए एस जो है वो एक्सियम है कि ये क्राइटेरिया है, एस ए एस क्राइटेरिया होता है कि एस ए एस एक्सियम होता है, कौन बताएगा?
Sir criteria.
नहीं, ये एक्सियम होता है, आप इसको प्रूफ करना नहीं सीखे होगे, गलत लोग जितने लोग बोल रहे हो सब गलत हो। एस ए एस जो है वो एक्सियम है, और बाकी जितना भी यहाँ पे आप पढ़ते हो वो सब क्या होता है, क्राइटेरिया होता है, ठीक है।
सर बट बुक में तो लिखा था क्राइटेरिया।
नहीं, एस एस क्राइटेरिया नहीं होता है, एस एस एक्सियम होता है। आप देखिएगा इसको आपके नाइन्थ में के एनसीईआरटी में चले जाइएगा, इसको ना प्रूफ नहीं किया है, इसको क्या किया, एक्टिविटी के थ्रू प्रूफ किया है। इसके लिए क्या किया है, एक्टिविटी किया है वो, ठीक है। एक कागज पर एक्टिविटी करेगा, इसको थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, उस तरह से कट करके कर करके आपको बताएगा कि देखिए ये ऐसे प्रूफ हो जाएगा। तो एक्सियम यानी कि जो भी प्रूवन स्टेटमेंट होता है, जो ऑलरेडी प्रूव्ड होता है, उसको मैथमेटिकल एक्टिविटी के थ्रू क्या करते हैं, प्रूफ करते हैं, ठीक है। उसका कोई हम मैथ में मतलब कोई लिख कर भले रिप्लाई ना करे, लेकिन हम कुछ एक्टिविटी, जैसे साइंटिस्ट लोग लैब में जाकर एक्टिविटी करते हैं ना, एक्टिविटी करते हो और दिखाते हैं कि इसमें से ये दो कंपाउंड रिएक्ट करेंगे तो इस तरह का कलर इवेपोरेट होता है, ठीक है। ये सब आप लैब में जाओगे ग्रेजुएशन में तो आप देखो कि आपको प्रैक्टिकल दिया जाता है, प्रैक्टिकल दिया जाता है। अब अगर आप अब अगर आप केमिकल इंजीनियरिंग करोगे तो प्रैक्टिकल आपको आपके सेमेस्टर में होगा, सब ये फर्स्ट सेमेस्टर से स्टार्ट होगा। तो उसमें देखेंगे कि एलिमेंट्स का, जैसे मान लीजिए कोबाल्ट वगैरह का।
ये कोबाल्ट को कंफर्म करना होता है, तो कोबाल्ट कुछ सर्ट, सॉरी कोबाल्ट सीओ होता है, ठीक है। कोबाल्ट जो है कुछ जैसे कुछ सर्टेन कंपाउंड के साथ मान लो कि येलो कलर दे रहा है, येलो कलर दे रहा है, ठीक है। तो आपको वहां पे करने के बाद ये ये क्या है, एक्टिविटी करते हो आप, जाते हो लैब में, जो जो कंडीशंस बताया गया उन सब उन सब कंडीशंस को फुल फिल करके वहां पे देखते हो कि क्या वो येलो कलर दे रहा है कि नहीं। तो येलो कलर देता है तो बोलते हो कि हाँ ये एलिमेंट कोबाल्ट है, ये कंफर्म हो गया। तो यहाँ पर एक्टिविटी के थ्रू कर रहे हो, लेकिन इसको कोई मैथ, ये मैथ के थ्रू दिखा पाओगे क्या? तो मैथ के थ्रू इसको नहीं दिखा, इसको आप प्रूफ कर पाओगे। बात आया समझ में? उसी तरह एक्सियम जो स्टेटमेंट है वो ऑलरेडी प्रूव्ड होता है, लेकिन उस प्रूवन स्टेटमेंट का हम एक्टिविटी करके ये आपको लॉजिकली एक्सप्लेन जरूर करेंगे कि भाई ये स्टेटमेंट सही है, ठीक है। तो यूक्लिड्स महोदय ने भी जो जितने भी लेमास दिए हैं उन सब लेमास का तार्किक जो एक्सप्लेनेशन जो होता है, लॉजिकल एक्सप्लेनेशन जो होता है वो वो उन्होंने दिया है गाइस, ठीक है। लेकिन मैथमेटिकली उनको सॉल्व करके प्रूव नहीं किया है। बात आया समझ में? इसीलिए हम इसको सही मानते हैं, अदरवाइज सही नहीं मानते। ऐसा नहीं कि मैथ्स में बोला गया अरे इसको सही मान लो ना, ऐसे सही मान लेने से हम सही नहीं मान लेंगे। उसके लिए सर्टेन, अगर आप मैथमेटिकल प्रूफ नहीं दे पा रहे हो ना, तो you have to you have to give certain logical reasoning there. आपको लॉजिकल रीजनिंग देने पड़ेंगे उस स्टेटमेंट को सही करने के लिए। बात आया समझ में क्या? ठीक है। तो आप अगर कोई पूछ ले कि भाई जैसे एक्सियम है, एक्सियम बोला जाता है कि प्रूवन स्टेटमेंट, हम इसको मान लेते हैं कि प्रूफ है, प्रूफ नहीं करते हैं, तब तो कोई भी कुछ देगा तो मान सकते हो, बोल देंगे कि रूट अंडर टू जो है रेशनल नंबर है, ये मान लो ना भाई, मानने में क्या जा रहा है, मान लो, और इसको हम एक्सियम मान लेंगे। तो एक्सियम मान लेंगे तो इसके लिए मुझे कुछ एक्सप्लेनेशन जरूर देना पड़ेगा, कुछ एक्सप्लेनेशन जरूर दें, देंगे। अगर एक्सप्लेनेशन दे देंगे तो हाँ इस, इसको इरेशनल नंबर को मान लेंगे कि ये रूट अंडर टू, हम इसको प्रूफ भले ना कर सके लेकिन हम बोल देंगे कि ये रेशनल नंबर है, बट हमें ऐसा रीजनिंग अप्लाई करके या रीजनिंग सोच के देना पड़ेगा। बात आया समझ में क्या सभी को, क्या मैं बोलना चाह रहा हूं? एवरीवन जस्ट राइट यस और नो। क्या ये प्रवचन सभी को समझ में आया? ठीक है, ध्यान दीजिएगा, ये चैप्टर बहुत छोटा है लेकिन ये टीचर का हालत खराब कर देता है अगर उस इसको उस लेवल के साथ पढ़ाया जाए तो। बात आया समझ में?
तो डिपेंडिंग अपॉन लेवल की in which level you are studying this real number, अगर सिर्फ क्वेश्चन को सॉल्व करने के पर्पज से पढ़ना है तो हम बहुत आसानी से इसका दोनों का स्टेटमेंट लिखने के बाद हम सीधे एचसीएफ निकालने चले सक, ये चले जा सकते थे, लेकिन उससे NTSE के क्वेश्चंस नहीं बनेंगे, ठीक है, इसकी गारंटी मैं नहीं लूंगा। बोर्ड के क्वेश्चन लग जाते हैं, बोर्ड में फिक्स्ड है, प्रूफ करना है कि root under two rational number नहीं है, प्रूफ कीजिए, यानी इरेशनल नंबर है, प्रूफ करना है। दो नंबर दे देगा, एलसीएम एंड एचसीएफ निकालिए, ठीक है, जैसे ही अननोन के साथ देगा आप हवा हवाई हो जाओगे। बात आया समझ में? तो ये डिस्कशन हुआ एल्गोरिदम का और दूसरा लेमा का। अब आते हैं, टाइम है ना हमारे पास, टाइम तुरंत हो गया, ठीक है। तो चलिए अब आते हैं कि भाई डिवीजन एल्गोरिदम है क्या। डिवीजन तो मैंने देखा कि हमें अब रियल नंबर को एक्सप्लोर करना है। रियल नंबर को एक्सप्लोर करेंगे तो रियल नंबर की दो कैरेक्टरिस्टिक्स हमको पढ़ने हैं यहाँ पर। पहला यूज ये पढ़ना है कि डिवीजन एल्गोरिदम के थ्रू पढ़ना है, डिवीजन एल्गोरिदम के थ्रू, और दूसरा ये पढ़ना है फंडामेंटल थ्योरम ऑफ अर्थमेटिक। अब इन दोनों को मैं लिख देता हूं कि दोनों होते क्या हैं बेसिकली, ताकि आप ये समझ जाओ कि हमारा पर्पस क्या होगा। तो our target is to understand what is Euclid's algorithm. तो यूक्लिड्स डिवीजन एल्गोरिदम क्या है? तो यूक्लिड्स डिवीजन एल्गोरिदम के पहले भी हम डिवीजन एल्गोरिदम पहले पढ़ लेते हैं, और ये मैंने आपको बताया हुआ है। तो डिवीजन एल्गोरिदम सभी लोग बताइए तो डिवीजन एल्गोरिदम क्या होता है? Just raise your hand. हाँ, अ, तीन, तीन पार्टिसिपेंट्स हैं। हाँ बादल बताइए तो, बादल डिवीजन एल्गोरिदम।
Sir, division algorithm is equals to divisor into quotient plus remainder, where 0 less than equals to remainder or less than divisor.
नहीं, अब तुम पॉलिनोमियल वाला ही एग्जैक्ट बता रहे हो। Dividend equals to divisor into quotient plus remainder, और एक फुल एक्सप्लेनेशन नहीं है अनुराग, ठीक है। अन्य तुम बताओ, तुम क्या बोलना चाहती थी? तुम भी यही बोलना चाहती थी,
If two, सर बोल रहे हैं, if two positive number A and B extend with, extend with to form, to form
बोलो। देखो कोई जरूरी नहीं कि अंग्रेजी बोले, ठीक है। और our purpose is not to speak in English, ठीक है। हमारा पर्पस है कि जो हम बोले वो क्लियर होना चाहिए, हमको भी और सामने वाले को भी, ठीक है। तो ऐसा परसेप्शन नहीं कि अंग्रेजी में बोलेंगे तो बोलेंगे, आराम से जो बोलना है वो बोलो।
sir A is equal to B Q plus R and A R is equal to zero and R R b is equal to b is equal to greater than equal to r.
चलिए ये समझने वाला एक्सप्लेनेशन नहीं था। हाँ सक्षम, तुम क्या बोलना चाहते हो?
सर दो दो पॉलिनोमियल्स लेते हैं जी एक्स और f x.
हम्म अब दत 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 डिवीजन एल्गोरिदम नहीं पूछे हैं हम, पॉलिनोमियल के लिए डिवीजन एल्गोरिदम नहीं पूछ रहे हैं, ध्यान दीजिए। मैं division algorithm for real numbers बात हो रहा है, बात है समझ में? रियल नंबर के लिए पूछ रहा हूँ गाइस। शुभम भी इस बार, हाँ मैं नहीं नहीं
सर f x is equals to g x, f x is equals to.
नहीं नहीं गलत है। और कौन बोलेगा? I think Shubham बोलेगा। हाँ शुभम बोलो।
सर जब हम on dividing A by B से करते हैं तो we get quotient Q and remainder R मिलता है और A equal to B Q plus R होता है, जबकि मतलब आर जो होता है वो इक्वल टू जीरो और मतलब जीरो से बड़ा होता है आर,
hmm हाँ ये ये कुछ चल सकता है। हाँ हाँ बहुत अच्छे,
और आर जो होता है वो बी से छोटा होता है।
बहुत अच्छे, यही यही सुनना चाहता है। देखिए ये दोनों ही मेथड जो आप अप्लाई करोगे वो दोनों ही यूज करोगे फॉर पॉजिटिव रियल नंबर। किसके लिए? फॉर पॉजिटिव इंटीजर्स के लिए गाइस, फॉर पॉजिटिव इंटीजर्स के लिए। यानी कि ये दोनों ही आपको ये समझना हो पड़ेगा कि दोनों ही मेथड जो अप्लाई करोगे वो पॉजिटिव इंटीजर्स के लिए करोगे। तो ये कहता है, देखो सिंपली सिंपली ये समझो कि कोई एक नंबर है उसको मैं किसी दूसरे नंबर से डिवाइड करूंगा। लेट से मुझे सात मिला और इसको मैंने तीन से डिवाइड कर दिया, तो मुझे दो और नंबर मिलेंगे, दो और नंबर मिलेंगे। कौन कौन सा मिलेगा गाइस? एक नंबर तो मुझे मिलेगा दो और दूसरा नंबर मिलेगा एक। और ये ऐसा नंबर होगा कि जब मैं सात को लिखूंगा तो सात को लिख सकता हूं कि इस डिवाइजर को इस दो के साथ मल्टीप्लाई करूंगा तो ये दो क्वोशेंट हो जाएगा और रिमाइंडरवा को ऐड कर दूंगा तो सात को मैं लिख सकता हूं कि ये तीन गुने दो प्लस एक हो सकता है। और आपको ये रिमाइंडर जब भी मिलेगा तो इस तीन से हमेशा छोटा मिलेगा, ठीक है। तो अभी मैंने यूक्लिड्स डिवीजन एल्गोरिदम नहीं लिखा हुआ है, हमने सिंपली डिवीजन एल्गोरिदम, ध्यान, यूक्लिड्स डिवीजन एल्गोरिदम और डिवीजन एल्गोरिदम दोनों सेम नाम था, लेकिन एल्गोरिदम को हम बहुत पहले से जानते थे, हम नहीं बहुत पहले से हमारे भी पूर्वज जानते थे, लेकिन इसको लिखने का जो काम किया था वो यूक्लिड महोदय ने किया था। अपना एक एक सीरीज निकाले थे मैथ के बुक का, बुक सेवन।
मैथमेटिक्स बुक सेवन में उन्होंने इस, इसका एक्सप्लेनेशन दिया था, ये इस स्टेटमेंट को लिखा था, राइट। तो ये डिवीजन एल्गोरिदम को बहुत पहले से, बचपन से ही स्टार्ट करते हैं भाई, दो नंबर को डिवाइड करना जानते थे और वहां पे भी हम बोलते थे कि डिविडेंड की वैल्यू जो होती है divisor into quotient plus remainder की वैल्यू होती है, लेकिन हम वहां पे ये सब नहीं बताते हैं कि रिमाइंड, जो रिमाइंडर होगा वो डिवाइजर से छोटा होना चाहिए। ये बात जो सबसे पहले लिखा था वो, वो किन्होंने लिखा था, वो यूक्लिड महोदय ने लिखा था, इसीलिए अलग से हम लोग यूक्लिड्स डिवीजन एल्गोरिदम के लिए यूक्लिड्स डिवीजन एल्गोरिदम पढ़ते हैं। लेकिन हम यहाँ पे स्टेटमेंट में इस तरह से ही बोलेंगे। अगर मैं सिंपली डिवीजन एल्गोरिदम के, के लिए बोलूं, डिवीजन एल्गोरिदम के लिए बोलूं तो बोलेंगे if a positive number, if a positive number, if a positive number a, नाम क्या रख दे रहे हैं ए, कोई एक पॉजिटिव नंबर ए जो है is divided, is divided by a positive number b, by a positive number b, b, there exist, there, ठीक है, या मैं बोलूंगा सीधे there is a remainder, there exist, exist, quotient को लिख देता हूं पहले, quotient, quotient q, quotient नाम क्या दे देंगे q, and remainder r, and remainder, and remainder r, ठीक है, where r is less than, r is less than b बोल देंगे। B क्या था, डिवाइजर था, b क्या था गाइस, डिवाइजर था, तो वो डिवाइजर से छोटा हो जाएगा। यही डिवीजन एल्गोरिदम सिंपली होता है। जैसे मैं बोलूं, जैसे मैंने बोल दिया कि seven divided by three, seven divided by three, तो मुझे दो नंबर मिलेगा, कौन कौन, एक मिलेगा सेवन को मैं लिख सकता हूं कि तीन गुने दो प्लस वन, और यहाँ पे तीन, यहाँ पे ए बाई बी की वैल्यू के बराबर है। यहाँ पर इस तीन जो, ये जो मुझे रिमाइंडर मिला है one, this one is always less this number. अगर मुझे सिक्स डिवाइड, मान लीजिए मुझे टेन डिवाइडेड बाई टू मिलता, तो मैं बोलूंगा कि मैं टेन को लिख सकता हूं कि ten equals to two into five plus zero. Now this zero is और लेस देन टू, या तो मुझे जीरो मिलेगा। और ध्यान दीजिए remainder, remainder is always positive, ये बात भी हमेशा ध्यान रखिए कि रिमाइंडर कभी भी निगेटिव नहीं होता है। रिमाइंडर इज ऑलवेज, कुछ लोग क्वेश्चन पूछ रहे हैं कि सर निगेटिव नंबर क्यों नहीं लेते हैं। निगेटिव नंबर का भी डिवीजन पढ़ना है, लेकिन वो डिवीजन आपको अभी नहीं पढ़ना है, आप आगे पढ़ोगे उसको। Remainder is always positive, remainder जो है हमेशा पॉजिटिव होता है, ठीक है। तो आज के लिए क्या क्लास इतना ही, क्योंकि कुछ भी स्टार्ट करेंगे तो ना खत्म हो पाएगा और ना, ना स्टार्ट ही हो पाएगा, ठीक है। आज क्लास इतने पर ही रोकते हैं, इसको रिकॉल कीजिए। तब ये डिवीजन एल्गोरिदम को समझ गया ना, जो डिवीजन एल्गोरिदम, उसको डिवीजन एल्गोरिदम समझना बहुत, यूक्लिड डिवीजन एल्गोरिदम वो आसानी से समझ लेगा, और फंडामेंटल थ्योरम ऑफ अरिथमेटिक तो बहुत आसान है, तो उसका एप्लीकेशन फिर मैं पढ़ूंगा। हाँ सक्षम बोलो, सक्षम कुछ बोल रहे हो क्या?
आवाज, आवाज नहीं आ रहा था सर।
अच्छा, मैंने ये बोला कि अगर मैं डिवीजन एल्गोरिदम कुछ लोग अगर समझ जाते हो तो यूक्लिड्स डिवीजन एल्गोरिदम समझना बहुत आसान है। इसी स्टेटमेंट को थोड़ा सा एक्सटेंड करूंगा और एक्सटेंड करने के साथ ही मैं उसका एप्लीकेशन पढ़ूंगा कि उसका पहला एप्लीकेशन एचसीएफ फाइंड आउट करना होगा। हाँ अन्या, हैंड रेज की हो, बोलो।
सर टू बाई थ्री को डिवीजन एल्गोरिथम से कैसे लिखेंगे?
हाँ, टू बाई थ्री को लिख सकते हैं हम लोग। टू बाई थ्री है, टू बाई थ्री मैं क्या बोलूंगा, टू को मैं तीन से डिवाइड कर रहा हूं, तो मैं क्या बोलूंगा कि अच्छा टू को थ्री से डिवाइड कर रहे हो तो क्या मिलेगा, टू को, हाँ तो टू ये थ्री इंटू जीरो हो जाएगा क्या, थ्री इंटू जीरो और प्लस रिमाइंडर मुझे टू मिल जाएगा क्या, तो इस तरह से लिख सकते हो two by three, two by three होगा ये, हाँ, हाँ टू बाई थ्री यहाँ पे कर लीजिए, जीरो टाइम्स में जाएगा ये जीरो हो जाएगा, ये कितना मिलेगा टू मिलेगा। हाँ तो dividend equals to three equals to मैं लिखूंगा, यहाँ पे मैंने गलती कर टू बाई थ्री, तो डिविडेंड जो है रुको ऐसे लिखूंगा मैं कि डिविडेंड, डिविडेंड मैंने यहाँ पे क्वोशेंट वगैरह आपको बता दिया। डिविडेंड कौन सा होगा टू, टू को मैं लिख सकता हूँ डिवाइजर इंटू क्वोशेंट, क्वोशेंट मुझे जीरो मिलेगा प्लस रिमाइंडर कितना मिलेगा टू मिलेगा। तो देखिए यहाँ पे टू जो है वो इस थ्री से छोटा है कि नहीं, टू जो है आपके इस थ्री से छोटा है, यानी कि two is less than three से है, यानी कि डिवाइजर से क्या है छोटा है। आया समझ में अन्य?
हाँ सर।
ठीक है, आज क्लास इतना पर ही रोके, सभी लोग पढ़िएगा जरूर, पढ़ने के बाद ही नेक्स्ट क्लास में कोई आएगा, ध्यान दीजिए। आज के लिए होमवर्क आपका यही है कि आप इस स्टेटमेंट पढ़ के आइए, पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए यहाँ तक का। आज के लिए होमवर्क कुछ नहीं देंगे, और शाम में एक आज, आज आपकी और क्लास होगी, ठीक है, एक एक्स्ट्रा क्लास होगा आज शाम को, जहां पे हम लोग वर्कशीट डिस्कस करेंगे। टाइमिंग बता दो तो कितना बजे से रखें? पांच बजे से रख दे क्या? नहीं,
सर साढ़े छः।
साढ़े छह मत रखवा, अच्छा शाम में रखें, हाँ कोई दिक्कत नहीं है। तब सिक्स थर्टी से रख दे गाइस, सिक्स थर्टी।
यस सर।
कौनो समस्या है किसी को?
सर चार बजे।
क्या
चार बजे।
चार, चार बीस में तो तुम लोग का स्कूल का क्लास होगा ना, और मेरा भी क्लास है, मेरा भी क्लास है भाई।
सर आज छुट्टी है, थर्सडे से होता है ना।
यस साढ़े छः ठीक।
हम चार बजे तक हम फ्री नहीं है, चार बजे के बाद फ्री करवाओ। सिक्स थर्टी आई पाँच बजे
सर पाँच बजे के बाद।
सिक्स थर्टी ठीक है सर।
क्या दिक्कत है ये सिक्स थर्टी में अन्या?
सर इन्वर्टर खराब है ना, लाइट नहीं रहता।
अच्छा लाइट रहना चाहिए, लाइट तो हम लोग बिना इन्वर्टर के हैं इस समय, लाइट नहीं रहता है क्या उधर? हम्म,
बारिश नहीं हो रहा है तो कट जाता है।
ओ
जैसे कोई चांस नहीं है, तूफान आ जाए तो लाइट ही नहीं आएगा।
तो देखते हैं हम एक, एक बार मैसेज कर देंगे, ये ग्रुप में बता दीजिएगा, अगर लाइट वगैरह रहेगा तो हम सिक्स थर्टी सही, सही रहेगा, ठीक है। और हाँ मैं ये कुछ कुछ था, सब लोग अब प्रिपेयर हो जाइए कि अब आपको।